हिमानशी खुराना के हाथ भजवाया है अरहान खानने संदेश वो क्यों है रश्मी से नाराज? वो क्या चाहते है रश्मी से? और क्यों उन्हें लगता है कि उनकी जो नैशनल टीवी पर उनको लेकर जितनी भी गलत फैमिया क्रियेट की गई है उसे रश्मी कैसे कर सकती है साफ क्यों रोई? वो हिमानशी के सामने मैं हीना कुमावत फिल्म इंडो के आपको बताती हूँ लेकिन अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे ये तो आप जानते हैं कि अरहान, रश्मी और सिध्धात का एक बहुत बड़ा मुद्धा हुआ था ऐसी लड़की वैसी लड़की अरहान का बच्चा है, बीवी है ये सब कुछ नैशनल टीवी पर खुला सा हुआ है बहुत सारी चीजे अरहान की शो में आने के बाद बदली है लगिन अरहान, रश्मी से क्या चाहते थे उन्होंने हिमानशी के साथ भिजवाया संदेश उन्होंने कहा कि तुम जो है, मैसेज भिजवाया तो तू क्या उस बात को भूल गई है, यानि की रश्मी भूल गई है, फिर हमानची कहती है, वो इंसान मेरे सामने रोया है, यानि अरहान हमानची को फोन करके रोय है, दोनों घर के बाहर थे, आपस में टच में रहे होंगे, हमानची घर के अंदर आ रही है, तो अरहान को ल कि यहीं होनी चाहिए थी तो रश्मी से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जिन चीजों को लेकर अरहान की इंसल्ट हुई थी उन सब का क्लैरिफिकेशन अगर रश्मी चाहती तो नैशनल टेलिविजन पर दे सकती थी साथी वह बोलते हैं अगर इसने मेरे जाते ही उससे दोस्ती क तो मेरे लड़ने का क्या मतलब था तो अरां को लगता है कि अगर उन्होंने रश्मी के स्टैंड उठाया रश्मी का साथ दिया तो उनके जाते साथ रश्मी क्यों सिध्धार शुक्ला के करीब हो गई साथ ही वह बोलते हैं कि मुझे बहुत बुरा लगा लेकिन मुझे ज रश्मी ने तो इस सारी बाते जो है वो जानना चाते हैं और यही मैसिज जो है उन्होंने हिमानशी के साथ रश्मी के लिए भिजवाया है तो इस सारी चीज़ आपको रात को देखने को मिलेंगी कि थोड़ा सा चंग था जो हमें पता चला क्योंकि जो प्रिव्यू आता ह है वो रो रहे हैं डिस्टर्ब है और वो चाहते थे कि रश्मी उनके लिए स्टैंड ले उनको क्लियर करें और सिद्धात के साथ उनकी दोस्ती बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है अरहान को तो आपको क्या लगता है कमेंट जरूर कीजेगा लेकिन कमेंट करने से पहले चाहल को सब्सक्राइब करना मत पूलिएगा